पोड़ी खबर रुख करेंगे इंदौर से इस वक्त मिल रही है जहां इंदौर के चंदन नगर इलाके में पुलिस की टीम पर हमला हुआ है चंदन नगर में रहने वाले लोगों ने यहाँ पर यह हमला किया है पुलिस की टीम पर घरों के बाहर जुंड बना कर लोग खड़े हुए थे पुलिस जब इने इस समझाईश देने के लिए पहुँची तो पुलिस की टीम पर हमला कर दिया तस्विरों में आप देखिए कैसे दोड़ा दोड़ा कर पुलिस को मार रहे हैं इन दौर के चंदन नगर इलाके का ये पूरा फुटेज सामने आया है छे लोगों को फिलाल पुलिस ने गरफतार किया है लेकिन ये देखिए तस्विर है जो पुलिस कर्मी दिन रात अपनी जान जोकिम में डालकर हमारी सेवा कर रहे हैं उन पुलिस कर्मियों के साथ चंदन नगर के लोग किस तरह का बरताव कर रहे हैं आप देखिए शर्मनाख है ये इंदौर शहर जहां अभी एक हफते पहले मैडिकल टीम पर हमला हुआ था और ये इंदौर के चंदन नगर इ जाए कम होगी एक हफते पहले मैडिकल टीम पर हमला हुआ और ये चंदन नगर के लोग क्या मैसेज दिना चाहते हैं देश को पहले मैडिकल टीम पर हमला हुआ था मारपीट हुई थी और उसके बाद में कहीं कहा जा रहा था कि अब इसके दिन ये इंटर्णम होगी लेकिन उसके साथ ही अब चंदन नगर शेत्रे की तस्वीरे सामने आई है ये वीडियो वाइरल हुआ है दरह सब स्वास्तभा की ट स्वास्तभा की टीम पर पत्थर भी उठाय और जो टीम जाची ले पौची थी उनपर इहां पर हमला कर दिया हुआए अनकि स्वास्तभा की पूलिस ने यहां पर तुरंट एक्शन लिया और भिलाल बताया जा रहा है कि छे लोगों को यहां पर हिरासत में रिए लिया गय पर रासुगा की कारवाई की जाएगी तो कि मामला काफी यहां पर गंबीर है जिकाक और तरीके से जो लोग बगेर अपनी जान की परवा किये ऐसे इलाकों में जा रहे हैं जहां पर संक्रमन के खत्रा है और उनके साथ में इस तरीके से मार्पीट होती है तो सवाल निशान यहां पर खड़ा होना लाजमी है और आखिर कुरूना के खिलाब जो युद्ध है इंदौर शहर एक बड़ी लड़ाई लड़ रहा है उसे यहां पर कैसी जिता जाता है कि का यह सवाल यहां पर उठता है बिल्कुल सही सवाल आपने उठाये हैं बियूश बहुत-बहुत शुक्रे आपका बाच्चित के लिए जानकारी हम तक पहुंचाने के लिए लेकिन बड़ा सवाल यही उठता है तसीरों को देखकर आप देखे दिन रात पुलिस कर्मी डॉक्टर्स जो हमारी जान जोखिम में डालकर हमारी जान बचाने के लिए पकटी बद्ध है उस तर दोर शहर के चंदन नगर के लोगों के आप देखिये तस्वीरें चंदन नगर में कौन है इन्हें चिन्नित करिये इनके खिलाफ रासुका की खारवाई करिये प्रशासन पुलिस सरकार शिवराज सिंग जोहां लगातार यह अपील कर रही है लेकिन लोग समझ नहीं रहे ह कौन लोग है इन्हें चिन्नित किया जाना चाहिए और तुरंट जेल भीजना चाहिए बड़ते अंगली ख़वर की ओर राजानी भुपाल से इस वक़वर जहां पूर्व मंत्री पीसी शर्मा की एक सराहनी अपहल यहां देखने को बिल रही है पीसी शर्मा ने पुलिस ल जाहिर है कि पुलिस कर्मी जो हमारी दिन रात सेवा में जुटे हैं हमारी सेवा कर रहे हैं ड्यूटी दे रहे हैं और ऐसे में पुलिस कर्मी कही ना कहीं फील्ड पर जब तैनात होते हैं अपनी ड्यूटी के वक्त तो वो खत्रे में होते हैं और उन पुलिस कर्मियों की पूर्ग जनसंपर्क मंद्री और उन्हों ने सेनिटाइज मशीन यहां पर लगाई पूलिस शुरुआ की एक जिमान थी कि जो पूलिस कालोनी है हमारी पूलिस लाइन इसमें जो पूलिस कमचारी जूटी से वापिस आते हैं तो एक शावर्स सेनिटाइजर की आवशक्ताती कादा तो हमने अलागा जिये आज वो शुरू हो जाएगा इससे जो भी पूलिस कर भी लोट के आएगा अपनी जूटी से तो वहां सेनिटाइज होगा फिर अपर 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 जमें जाएगा तो तो परिवार और पूर अच् कोरोणा वाइरस की वज़े से पूरी दुनिया में देश्चत का माहौल है इस वाइरस की वज़े से हजारों मौतें हो चुकी है और सैकडों लोग प्रभावित हुए हैं तो वहीं दुनिया के सुपर पावर कहे जाने वाले देश के सामने भी मुश्किल की घड़ी है वहीं भारत में मलेरिया के इलाज में उप्योग होने वाली हाइड्रोक्सी क्लोरोक्वीन दावा की वजब पूरी दुनिया इस दवाई को कोरोना पायरस के इलाज की एक उम्मीद तरह देख रही है यहीं नहीं इस दवाई को गेम चेंजर का दर्जा दिया जा रहा है और विश्व में भारत को गेम चेंजर के रूप में देखा जा रहा है बताय जा रहा है कि इस दवाई के लिए पूरी दुनिया को भारत से काफी उम्मीद हैं क्योंकि इस दवाई की पूरी सप्लाई का 70 फीजदी हिस्सा भारत देश में ही बनता है दावा ऐसा दावा भी किया जा रहा है कि भारत में इस दवा बनाने की कैपसिटी काफी प्रभावी है भारत तीस दिन में 40 टन हाइड्रोक्सी क्लोरोक्वीन दवाई बनाने की श्रमता रखता है याने की इस तरह से 20 मिलिग्राम की 20 करोड टाबलेट्स बनाई जा सकती है जिसको लेकर पूरी दुनिया के लिए भारत एक नई उमीद बनकर साम्हें आ रहा है आपको बताते हैं कि आखिर हाइड्रोक्सी क्लोरोक्वीन जो दवाई आफ सुन रहे हैं ये एक एंटी मलेरिया ड्रग है दूसरे विश्वयूदे के दौरान इसका इस्तिमाल किया गया था आम बोल्चाल की भाषा में कुनैन की कड़वी गोली इसे कहा जाता है 2012 में कोरोना वाईरस परिवार के सदर से मार्स का संक्रवन पहला था 2012 में आठ साल पहले और वग्यानिकों ने हजारों दभाईयों का जो है इसमें फरिक्षन किया था इसका और प्लोरोक्वीन सहित तमाम दभाएं कोशिकाओं में वाईरस का संक्रण खलाने से रोपने में मददगार पाई गया इन पर आगे शोद नहीं किया गया क्योंकि एक सीमा के बाद ये ज्यादा असरदार सावित नहीं हो सकी कोरोना वाईरस से मुकाबले के लिए इस ड्रग को संभावित इलाज की सूची में उपर रखा गया है आईड्रोक्सी प्लोरोक्वीन के साथ एजीत रूमाईसीन का कॉंबिनेशन कोरोना के असर को कम कर सकता है लेकिन कोरोना को खत्म कर दें इसके अभी पुस्टी नहीं हुई है अमेरिकी राज़्टपती डोनाल ट्रॉम्प ने कोरोना वारिस की महामारी से निपटने के मामले में विश्व स्वास्त संग्ठन यानि डवल्यू एचो पर बड़ा हमला बोला है प्रॉम्प ने कहा है कि डवल्यू एचो को अमेरिका से बड़े पैमाने पर धन मिलता है मैंने चीन के लिए यात्रा पर बैन लगाया तो वो मुझसे असेहमत थे और उन्होंने मेरी आलोचना की तो बहुत सारी चीजों के बारे में गलत थे ऐसा लग रहा है कि उनका चीन पर ज्यादा ध्यान है हम डवल्यू एचो पर खर्च की जाने वाली धनराशी पर रोक लगाने जा रहे है बढ़ते अंगली खबर की और चतरपूर से खबर जहां गेहूं की फजल में आग लग गई है लाखो रुपे का गेहूं जलकर खाक हो गया है करीब दो एकर खेत में गेहूं की फजल में आग लगी है बिजली का तार तूट कर गिरने से हादसा हुआ है कड़ी मश्रक्कत के बाद आग पर काबू पाया गया तस्वीरें आपको दिखा देते हैं और ये देखें चतरपूर की इस तरह गेहूं की फजल में आग लग गई अचानक से और काफी नुक्सान हुआ है लाखों का गेहूं यहां पर जो रखा था वो जलकर खाक हो गया आला कि यह आग लगने का कारण बताय जा रहा है बिजली का जो तार है वो तूट कर गिर गया था उसके आग स्पार्क हुआ आग लग गई और देखते ही देखते आगने विक्राल रूप ले लिया कबर सागर से जहां भतीजे ने कुलहाडी मार कर अपने चाचा की हत्या कर दी है घरेलू विवाद के चलते बताया जा रहा है भतीजे ने अपनी चाचा की हत्या की है परार भतीजे की जांच में फिलाल पुलिस जुड़ गई है सागर के जैसी नगर ठाना श्रेत्र का ये पुरा मामला है अपने चाचा की हत्या भतीजे ने महद इसले कर दी घरेलू विवाद का कुछ कारण था और कुलहाडी मार कर चाचा को मौत के घार टुतार दिया आज पूरी दुनिया एक अद्रश्य चुनोती का सामना कर रही है कोरोना जैसी महामारी के चलते हर तरफ लॉकडाउन है ऐसे में जरूरत मन्द लोगों तक मदद पहुचाना किसी चुनोती से कम नहीं है लेकिन ये चुनोती भी तब छोटी पड़ जाती है जब बालोद जिसे की चिटोद गाउं में रहने वाले 90 साल की बुजर्ग मुसीबत को ही चुनोती पेश करती है तीन हजार के आबाधी वाले ग्राम पंचायद चिटोद में रहने वाली 90 साल की बुजर्ग महिला देव बती साहु ने अपने तीन महिने का पेंशन प्रधान मंतुरी राहत खोश में दान कर दिया उन्होंने अपने जीवन निर्वाह की जरूरतों को सीमिध करते हुए जन कल्यान के लिए लोगों को रहा दिखाई है इसी गाउं की रहने वाली मासूम बच्ची काजल साहु ने भी अपने गुल्लक में जमा कुल 5,000 रुपे देश की सिवा में समत्वेत कर दिया एक बुजर्ग और एक मासूम के इस जजबे की अब हर कोई तारीफ कर रहा है कोरोना महमारी पर रोक्थाम के लिए किये गए लॉकडाउन में यूपी के गाजियावाद के रहने वाले दिव्यांग पती-पतनी स्तहे दो बच्चों के स्ताम ने दो वक्त की रोटी का संकट खड़ा कर दिया है ये परिवार शहरोल जिले में भीख मांग कर अपना गुजारा कर रहे थे लेकिन 21 दिन के लॉकडाउन ने इस परिवार को भूखा मरने की तहलीज तक पहुँचा दिया लोगों ने परिवार को भीख दिना बंद कर दिया था जिसके बाद ये सडकों पर भटक रहे थे ऐसे में किसी ने इन्हें नगरपाली का धनपोरी का पता बताया तो दिव्यांग परिवार किसी तरह पैदल सफर तैकर नगरपाली का पहुँच गया जहां नगर पालिका सीमो रवी करंट रिपाथी ने जब पीडित परिवार की दास्ता सुनी उनका दिल पसीज गया उन्होंने पीडित परिवार का मारिकल चेकप कराया फिर भरपेट खाना खिला कर एक महिने का राशन मोहिया कराया जिसके बाद पालिका की गाड़ी से ही परिवार को उनके गंतव्य तक पहुचाने का इंतिजाग किया गया गाजियाबाद उत्तर प्रदेश से यहां पर पंद्रा तारिक से बढ़ार में रुके थे अचाना का आज बढ़ार नगरपाली के पहुचे उनको किसी ने बताया कि यहां पर आपको रासन मिल जाएगा यहां मदद मिल जाएगी तुरंथ हमारे करमचारियों ने मेरे पास कार्याले में लाए गया उनको सारी सुगदाएं मेडिकल से लेके स्वास पर इचल कराया गया मास्क दिये गए सेनेटाइजर शाबुन डिटाल साबुन हमाम साबुन और निर्मा कपड़ा धुलें के लिए एवं पक्का एवं कच्छा भोजन दाल चावल पालन करने के बजाए खिलवाड कर रहे हैं देश भर में कोरोना की चुनौतियों से निपटने के लिए लॉकडाउन किया गया है लेकिन करेरा में बैंकों के बाहर सरकार के नर्देशों का पालन नहीं किया जा रहा है सुबह से ही कई बैंकों के बाहर भीड लग जाती है ह आला कि बैंक के अंदर कम ही लोगों को जाने दिया जा रहा है, लेकिन बाहर लोग लापरवाही बरत रहे हैं, देखिए हाँ. देश भर में तेजी से फैल रहे, कोरोना संक्रमन किये, एक तरफ जहाँ पुलिस को लोगों से सक्ति से निबटना पड़ रहा है, तो वहीं दूसरी तरफ लोगडाउन में पुलिस का मानवी चेहरा भी देखने को मिल रहा है. फुलिस की दर्या दली का ऐसा ही एक मामला राहिसिन के बरेली में देखने को मिला, जहां बरेली थाने के टियाई कुमर सिंग मुकाती ने रोज खाने कमाने वाले 50 गरीब मजदूर परिवारों को राशन और सबजी वितरित किया. लॉक्डाउन के कारण 50 से ज्यादा मजदूर परिवार बरेली में फसे हुए हैं, जिनकी फिछली 14 दिन से बरेली टियाई देखवाल में जुटे हुए हैं. कोरोना वाइरस की जंग में अब कॉंग्रेस भी मैदान में उतर गई है. कॉंग्रेस के संगठन ने कोरोना वाइरस के खिलाब जन जागरुकतार जरूरत मंद लोगों को सहायता पहुचाने का अभियान शुरू किया है. जिला स्तर पर इस अभियान की मॉनिटरिंग के लिए पार्टी ने सोशल मीडिया का सहारा लिया है. हाई टेक तरीके से इस पूरे अभियान की मॉनिटरिंग की जा रही है. इसी सलसले में कॉंग्रेस प्रदीश अधियक्ष मुहन मरकाम ने कॉंग्रेस कारे काननी और जिला अधियक्षों की बाठक ली वीडियो कॉंफरेंसिंग के जरिये मुख्यमंत्री भुपेश बगेल और प्रदीश प्रदीश प्रदाधिकारियों से इन मिले. इस मौके पर सीम बगेल ने पार्टी पदादी कारियों और कारिकरताओं को महामारी के खिलाफ लड़ाई में सहियो करने पर बधाई दी. मीटिंग में शामिल स्वास्तिमंत्री टिये सिंगदेव ने स्वास्तिव भाग के काहों की जानकारी देते हुए वीडियो कॉंफरेंसिंग का समाफन किया. कोरोना महामारी के इस वेश्विक संकट में जहां जरूरत मंदों को मदद पहुँचाने के लिए हजारों हाथ आगे आ रहे हैं तो वहीं अभी भी कुछ ऐसे लोग है जो मददगारों की नजर से छूड़ गया है. ऐसे में बंसन नीउस की मुहिम है कि ऐसे लोगों तक भी मदद पहुचाई जाए. इसी मुहिम में बंसन नीउस पहुचा था पुलिस लाइन के निर्मान आधीन अपार्टमेंट में जहां लगबग 80 मजदूर फसे हुए थे. इस खबर को बंसन नीउस पर दिखाय जाने क के बाद जगदलपूर आंधर समाज, जगदलपूर विधायक और फुलिस प्रशासन के साथ ही निगम की टीम इन मजदूरों के पास पहुच गई. सभी मजदूरों को जरूरत के मताबिक राशन और सबजिया दी गई. साथी मजदूरों को मास्क बाटे गए. मदद मिलते असी मजदूरों को अब उनका राशन मिलने लगा है. आप देख सकते हैं कि ये राशन के पैकेट पहुचे हुए हैं और बंसल्यूज ने जब इस खबर को चलाया था कि असी मजदूर फसे हुए हैं जगदलपूर में और उनके पास अब राशन खतम होने को आया है और अज इन परिवारों को राशन बाठने के लिए पहुचे हैं यहां पर हमारे साथ अंदर समाज के अधिक्स भी खुद मौजूद हैं उनसे जानते सर आपको सूचना कैसे मिली यहां की और आप पहुचे यहां पर राशन बाठने के लिए जिला प्रसाशन के द्वारा और बनसन लिवज के माध्यम से हमको सूचना मिली कि यहां कुछ मजदूर फसे हुए हैं इस करोना संकट की आपदा में तो हम सबसे पहले यहां आए और यहां पर राशन बाठने की विए उस्तार जितना हो सका प्रयास किये और देने कर रहे हैं यह तो बड़ा कश्ट का स्रीबाला जी टेंपल कमेटी के सयोग से हम सब मिल करके यहां पर राशन और कुछ सब्जियों की व्यवस्ता करके थोड़ा सा प्रयास कर रहे हैं कि थोड़ा सो इस कठीन दौर में इनको सायता मिल जाए आप देख सकती हैं यहां पर महिला हैं अब खुशी का चहरा लेकर यह राशन जो है अपने घर तक लेकर जा रहे हैं मतलब जहां वो लोग रुखे हुए हैं जो यह बिल्डिंग नौनिर्मित बिल्डिंग है जहां पर बिल्डिंग का काम चल रहा है वहां पर फसे हुए थे वहां पर यह राशन बना लेकर जा रही हैं और इस राशन को सोय और इनके लिए व्यवस्था लगातार जो है होते रहे हाला कि फिलाल भी इससे पहले भी व्यवस्था होती रही है और अब भी व्यवस्था जो है लगाता अजिला प्रशांचों नसामाजिक संगेटन कर रहे हैं जिस संगेटनों को बंसलियूज बहुत जादा धन्यवा में मिले हैं आठ संक्रमित मरीजों के रिपोर्ट पॉजिटिव आई है और राजधानी भोपाल में अब यह आठ पॉजिटिव मरीज मिलने के बाद आकड़ा बढ़कर 84 से 91 पहुंच गया है 91 तो फिल्हाल आठ नए पॉजिटिव मरीज यह मिले हैं और मद्यप्रदेश की राजधानी भोपाल में अब कोरुणा संक्रमित मरीजों का आकड़ा 91 के आगळे पहुंच गया है लगातार इनदौर जो एपी सेंटर बना हुआ है कोरुणा का उसके बाद अब राजधानी भोपाल वह ऐसा शहर बन गया है जहां पर तेजी से कोरुणा संक्रमित मरीजो हम रुक करेंगे इस वक्त को मल शर्मा हमारी संभाथ दाताफ फो लाइन पर चुड़ गई है कोमल लगातार इन दौर के बाद बोपाल कई सवाल खड़े कर रहा है और अंक्डे बढ़ रहे हैं, क्या हो गया है भोपाल को पेशन्स थे लेकिन अब जिस तरह से पेशन्स की संख्या बढ़ रही आपको बता दे कि आज पिर आठ नए कोरोना पॉजिटिव पेशिंटस जो है वो मिले हैं इनकी जो रेपॉर्ट है वह 8 संक्रम टवियक्तियों की हमप्नोर 카शित की जो सैंपल रेपोर्ट है वह बॉजटिव आईया इसमें से एक वरीज की वित्यू भी हो गई है तो वाकई दिपक ये इन दोर में तो डराने वाली संख्या लगतार सामने आ रहे हैं लेकिन भोपाल को लेकर थोड़ी मिश्चिन था लेकिन अब जिस तेजी से भोपाल में ये संक्रमन जो है वो तेजी से बढ़ रहा है खास्तार पर पुलीस और स्वास्त करमचारियों उनके परिवारवलों में ये तेजी से बढ़ रहा है उसके बाद अब ये वाकई बहुत गंभीर समस्या होती जाए और कैसे इसे क्योंकि चूकि लॉकडाउन है उसके बावजूद ये पेशिंस की संख्या बढ़ रही है य अलबाच्वीत के लिए